Dear student, we have to discuss about the collaboration and networking. हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं और हमने बात की ग्लोबल की, फिर हमने बात की किसी एक कंट्री की, हमने बात की प्राइवेट सेक्टर की इन्वॉल्वमेंट। इसके अंदर एक कंसेप्ट था पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। अब हमने जब बात करते हैं, चाहे हम अपने नेचर रिसोर्सेज के यूजेस की बात कर रहे हैं, हमारे पास जो पोल्यूशन है उसकी बात कर रहे हैं, या सोसाइटल अटेंशन की बात कर रहे हैं, हम किसी भी ट्रेंड्स की बात कर रहे हैं, तो हम उसमें अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो हम अपने गोल को अचीव नहीं कर सकते। चाहे हम इन्वायरमेंटल कॉन्शियसनेस की बात करते हैं या सोसाइटल ओरिएंटेड मार्केट की बात करते हैं। देखें, आप अगर एक कंज्यूमर की बात कर रहे हैं, अगर कंज्यूमर की डिमांड है कि वो ग्रीन प्रोडक्ट्स लेना चाहता है, वो इन्वायरमेंट के अंदर जो पोल्यूशन है उसको मिनिमम करना चाहता है, वो ऑर्गेनिक फूड की तरफ फोकस करना चाहता है, वो प्रोसेस फूड से दूर जाना चाहता है, तो हमें उसके लिए क्या ज़रूरत है? हमें ज़रूरत है कि हमारा बिजनेसमैन उसको प्रोसेस फूड के साथ ऑर्गेनिक फूड भी प्रोवाइड करे। देखिए, मैं आपको एक मिसाल से समझाना चाह रहा हूँ। हमने फ़र्ज़ करें हमें ये पता चल गया कि हमारा जो प्रोसेस फूड है वो हमारी हेल्थ के ऊपर बुरे असरात डाल रहा है। अवेयरनेस हो गई, हमें पता चल गया। अब जो हमारा हेल्थ का फैक्टर है, जिसके अंदर हम एक हेल्दी सोसाइटी हेल्थी सोसाइटी का कंसेप्ट लेके चल रहे हैं, वो मुझे कहता है कि मुझे ऑर्गेनिक फूड इस्तेमाल करना चाहिए। अब देखें, इस ऑर्गेनिक फूड की जब डिमांड आएगी, उस डिमांड को किसने पूरा करना है? बिजनेसमैन ने पूरा करना है। बिजनेसमैन अगर प्रोसेस फूड के साथ ऑर्गेनिक फूड भी आपको अवेलेबल करता है, तो इसका मतलब है हो सकता है कि ऑर्गेनिक फूड की कास्ट ज़्यादा हो जाए और प्रोसेस फूड क्योंकि ऑलरेडी फैक्ट्री लगी हुई है, चीज़ें चल रही हैं, तो उसकी कास्ट कम हो, लेकिन आपने उसकी अवेलेबिलिटी करवा दी।
आप जितने भी डेवलप कंट्रीज़ हैं, आप वहाँ पे चले जाएं तो वहाँ आपको दो हिस्से मिलेंगे, प्रोसेस फूड अलहदा होगा, ऑर्गेनिक फूड अलहदा होगा। अगरचे उसकी कास्ट ज़्यादा होती है, लेकिन ये आप पर डिपेंड करता है कि अगर आप ऑर्गेनिक फूड अफोर्ड कर सकते हैं तो आप वो ले लें। तो लिहाजा जब हम Sustainable Development गोल्स की बात करते हैं, Sustainable Development सोसाइटी की बात करते हैं और उसके गोल्स को अचीव की बात करते हैं, तो यहाँ पर भी हमें कोलैबोरेशन चाहिए, हमें कोऑपरेशन चाहिए। हमें कोऑपरेशन किससे चाहिए? बिजनेसमैन से चाहिए। हमें नेटवर्किंग किससे चाहिए? हमें बिजनेसमैन से चाहिए कि वो जो हमारी रिक्वायरमेंट है, अगर वो हमारी वो रिक्वायरमेंट देगा तो उससे जो है हम अवेयरनेस के बाद हम उसको यूज़ की तरफ लेके जाएंगे और यूज़ करने के बाद हम एक जो हेल्थ के ऊपर हमारे पैरामीटर्स हैं उनके ऊपर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे।